नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो मेरे काम को इतना सराहने के लिए और मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए फ्रेंड्स, मैं आप सबका धन्यवाद करती हूँ। तो चलिए हम अपना आज का नया वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने एक MDF board ले लिया है और मैंने उसको ब्लैक कलर से जो है अच्छे से कवर कर लिया है। फ्रेंड्स, जो आज हम ये craft बनाने वाले हैं वो आज हम हरे पत्तों से बनाने वाले हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने अपने MDF board पर चारों साइड से बराबर हमने यहाँ पर लाइनें बना ली हैं और इस तरह से मैंने यहाँ पर सेंटर में भी एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है। आप फ्रेंड्स इस वीडियो को विदाउट स्किप देखें, तभी आपको यहाँ पर जो हमने छोटे-छोटे टिप्स दिए हैं वो आपको पता लगेंगे। तो हमने यहाँ पर ये देखिए लीव्स का टेक्सचर दिखाया है, जहाँ पर आपको वाइट कलर अप्लाई करना है और सीधी साइड पर आपको यहाँ पर वाइट कलर नहीं लगाना है, नहीं तो जो आपका टेक्सचर है वो आपका MDF board पर नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने craft पर इसको MDF board के ऊपर आप इसको थोड़ा सा दबाकर आप इस तरह से लगाते जाएं और सर्कल के चारों तरफ आप ये वर्क जो है कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने इसके ऊपर थोड़ा लाइट ग्रीन मैंने इसके ऊपर लगाया है ताकि हमें ये ग्रीन कलर के दिखाई दें। इसके बाद फ्रेंड्स बारी आती है Wallputty cone बनाने की। तो फ्रेंड्स आप इसमें ये ध्यान रखें फ्रेंड्स, जब आप Wallputty cone बनाते हैं आप उसमें Fevicol MR का ही यूज़ करें और पानी का आप इसमें कम से कम यूज़ करें, नहीं तो क्या होगा कि फ्रेंड्स आपका वर्क कंप्लीट होने के बाद Wallputty वर्क जो है आपका cone Work वो क्रैक हो सकता है। तो फ्रेंड्स आप इसमें ज़्यादा पानी ना मिलाएं और ये भी ध्यान रखें कि जब आप पेस्ट बनाते हैं तो आप इसको अच्छे से मिक्स करें ताकि ये हमारा एक सॉफ्ट सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। Wallputty को वाइट रखने के लिए आपको उसके अंदर थोड़ा सा वाइट एक्रेलिक कलर मिला देना है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स होने के बाद फ्रेंड्स आप अपनी कोन्स को इस तरह से तैयार कर लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर दो कोन बनाई हैं। तो इसके बाद आप इनकी टिप को क्या है थोड़ा सा कट कर लीजिए, ज़्यादा पतला आप इसको कट ना करें क्योंकि जब भी हम Wallputty से हम वर्क करते हैं, कोन के साथ वर्क करते हैं, तो वो हमें थोड़ा सा थिक ही रखना चाहिए। तो इसके बाद फ्रेंड्स देखिए मैंने इस तरह से धीरे-धीरे मैंने जो ये फ्लावर इसमें बनाया था मैंने इसको भी कंप्लीट कर लिया है। और फ्रेंड्स कोन को चलाते वक्त आप बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, तो आप इसको धीरे-धीरे आप इसको कंप्लीट कर लें। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक लाइन की बजाय मैंने दो-दो लाइंस यहाँ पर ड्रॉ की हैं। तो आप भी अगर इसकी थिकनेस को थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर Wallputty cone से दो लाइन ही ड्रॉ कर लें। और जब ये आप लाइन ड्रॉ करेंगे तो देखिए आप इसके अंदर आपका टेक्सचर खुद ब खुद ही आ जाता है।
इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लें। और फ्रेंड्स ये कंप्लीट होने के बाद आपकी जो ये स्पेस बचता है, मैंने इसमें भी कुछ डिज़ाइन मैंने बना दी है। तो आप भी इसी तरह से आप इसको डिज़ाइन को आपका जो मन करता है आप वो डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं, नहीं तो आप ये डिज़ाइन भी आप उसमें बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जब भी आप Wallputty cone से वर्क करते हैं तो आप ये ध्यान रखें कि आप उसको आराम से चलाएं, ज़्यादा जल्दबाजी ना करें, क्योंकि अगर आप जल्दी चलाएंगे तो वो जो Wallputty cone है वो थोड़ी-थोड़ी जगह बीच-बीच में गैप छोड़ देती है। तो फ्रेंड्स आप इसको आराम से चलाएं। जिस तरह से मैंने अब ये फ्लावर को कंप्लीट किया है फ्रेंड्स, जब मैंने ये वर्क कंप्लीट किया तो मुझे दिखाई दिया कि ये मुझे थोड़ा सा ऊंचा नीचा दिखाई दे रहा था जो वर्क था। तो मैंने ब्रश में थोड़ा सा पानी लेकर मैंने इसको थोड़ा सा इस तरह से मैंने इसको अच्छे से फ्लैट कर लिया। तो फ्रेंड्स ये ठीक हो गया था। तो इसके बाद जो हमारे पास लीव्स हैं, हमें उस Wallputty cone से ही हमें इसकी लीव्स की बाउंड्री को हमें कंप्लीट करना है। और इस तरह से फ्रेंड्स देखिए, जो आपके पास लीव आपने जो लिया है उसकी ही शेप में आप इसको कंप्लीट करें और इसको ड्राई होने दें। अब फ्रेंड्स बारी आती है हमारे कॉर्नर्स की। अब जो हमने कॉर्नर्स यहाँ पे पेंसिल से ड्रॉ किए थे, आप उसी तरह से आप अपना डिज़ाइन इसको कंप्लीट कर लें। तो जो ये कोन से मैंने इसमें ये सर्कुलर मैंने इसके अंदर डिज़ाइन बनाई है। तो फ्रेंड्स आप जब भी Wallputty cone का यूज़ करते हैं तो फ्रेंड्स आप ध्यान रखें कि जो आपका पेस्ट है वो बहुत ही हमारा एकदम बहुत ही सॉफ्ट होना चाहिए, ताकि वो आराम से हमारा कोन में से निकल सके। अगर आप इसको ज़्यादा थिक रख देंगे तो ये हमारा कोन चलेगी ही नहीं। तो फ्रेंड्स आप ध्यान रखें इस चीज़ का कि पेस्ट हमारा ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए। इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने cone Work को कंप्लीट कर लीजिए और इसको ड्राई होने के लिए फ्रेंड्स आप छोड़ दीजिए। क्योंकि जब आपका craft ड्राई हो जाता है फ्रेंड्स, आप इसके ऊपर फिर जो है वार्निश अप्लाई कीजिए और वार्निश अप्लाई करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इसको ड्राई होने देना है।
फ्रेंड्स यहाँ पर मेरा रेड कलर करने के लिए रह गया था, तो आप इसको वार्निश करने से पहले ही आप इसको कंप्लीट कर लें और फिर इसको अच्छे से सूखने दें। और फ्रेंड्स जैसे ही आपका ये सूख जाए इसके बाद आप इसके ऊपर दूसरा वर्क करें। मैंने यहाँ पर ये डॉट्स लगाई हैं, तो फ्रेंड्स आप इसी तरह से स्पेस जहाँ पर हो आप वहाँ पर डॉट लगा सकते हैं। अब बारी आती है हमारे कॉर्नर्स की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ के mirrors का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है और उनके साइड्स में भी मैंने ऐसे ही डॉट लगा दी हैं, तो उससे मेरा craft और भी सुंदर दिखाई दे रहा था। और इस तरह से जहाँ पर हमने डॉट लगाई थी उनके बीच में भी हमने छोटे-छोटे राउंड शेप के हमने यहाँ पर mirrors लगा दिए हैं। और इस, इसके बाद फ्रेंड्स आप फ्लावर के साइड में भी आप mirrors को अच्छे से लगा लीजिए। अब लास्ट में बारी आती है हमारे जो ये लीव्स हैं इसमें स्टोन लगाने की। तो आप इसमें छोटे-छोटे साइज़ के ही mirrors का यूज़ कीजिए और इस तरह से आप इसको लगाकर कंप्लीट कर लीजिए।
फ्रेंड्स, अब बारी आती है हमारे इस वॉल हैंगिंग craft के बॉर्डर की। तो आप इसमें छोटे और बड़े दोनों साइज़ के आप इसमें mirrors को लगाएं और इसके बॉर्डर को आप इस तरह से कंप्लीट कर लीजिए। और जो हमारे कॉर्नर्स थे मैंने वहाँ पर ट्रायंगुलर शेप के जो है mirrors को मैंने लगा दिया है और इस तरह से आप इसको ड्राई होने दें। और देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे craft का जो वॉल हैंगिंग craft का जो फाइनल लुक है वो फ्रेंड्स कुछ ऐसा है। तो देखिए क्यों लग रहा है ना बहुत ही अच्छा। तो फ्रेंड्स, आप इसको अपने घर की दीवार पर भी लगाइए या अपने फ्रेंड्स को भी आप इसको गिफ्ट कर सकते हैं। आप हाउस वार्मिंग में भी आप इसको गिफ्ट दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताएं कि आपको लीव से वॉल हैंगिंग craft बनाने का आइडिया कैसा लगा। तो, तो फ्रेंड्स, आपका एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो अपना सपोर्ट आप इसी तरह से बनाए रखें। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ। And thanks for watching the video. Bye bye, take care.